हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Angad Kumar GK GS पे। मैं Angad Kumar, Delhi police qualified. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे UP triple S C PET 2021, जो कि दोस्तों एक नया एग्जाम आया है, जिसको आप क्वालिफाइड करेंगे उसके बाद अदर एग्जाम्स के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो उस दोस्तों उसका जो एग्ज़ाम डेट है वो 20 अगस्त निर्धारित की गई है। और तो दोस्तों उसी को लेके एग्ज़ाम सेंटर जारी हुए हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में एग्ज़ाम सेंटर बनाए गए हैं, कहाँ के बच्चे किस डिस्ट्रिक्ट में जाके एग्ज़ाम देंगे वो एग्ज़ाम सेंटर और डिस्ट्रिक्ट जारी हो गया है। तो उसी को लेके हम लोग डिस्कस करेंगे आज दोस्तों। तो दोस्तों उसके पहले आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। और दोस्तों किसी भी exam से Related आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे से बात कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में मेरा नंबर मिल जाएगा। और दोस्तों जैसे कि मैंने दिल्ली पुलिस का फिजिकल क्वालिफाइड कर लिया है, रिटेन एग्जाम भी क्वालिफाइड कर लिया है और मैंने एसएससी जीडी की एग्ज़ाम क्लियर कर रखा है, तो आप मेरे से बात कर सकते हैं किसी भी एग्ज़ाम से Related. चलिए दोस्तों और देखते हैं हम लोग और एग्ज़ाम सेंटर। देखिए देखिए दोस्तों एग्ज़ाम सेंटर जो है कि वो जारी हो गया है हमारा, स्टेट डिस्ट्रिक्ट वाइज जारी हुआ है। और एडमिट कार्ड दोस्तों जो जारी होगा वो हम संभवतः 10 अगस्त तक एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। कब दोस्तों? 10 अगस्त को एडमिट कार्ड इसका आ जा रहा है पेट का। तो जो भी है अब ध्यान देंगे। अब देखेंगे दोस्तों हम लोग एक एक करके डिस्ट्रिक्ट वाइज सेंटर। देखिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला पेज जो है हमारा, देखिए उसमें क्या दिखा रहा है दोस्तों। यहाँ देखिए जनपद का नाम दे रहा है, मतलब हमारा डिस्ट्रिक्ट देगा। उसके बाद हमारा अभ्यर्थी, अभ्यर्थी जिन जनपद से आएंगे दोस्तों, कहाँ से आएंगे अभ्यर्थी और उनका एग्जाम सेंटर कहाँ पड़ेगा और आने वाले अभ्यर्थियों की संख्या। तो देख लेते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे आगरा जो डिस्ट्रिक्ट है, आगरा डिस्ट्रिक्ट सेंटर जो बनाया है दोस्तों, वहाँ से कहाँ कहाँ से बच्चे आएंगे। देखिए यहाँ पे देखिए फिरोजाबाद, मथुरा, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र। अदर स्टेट के बच्चे भी देखिए दोस्तों कहाँ पे आ रहे हैं एग्जाम देने, आगरा सेंटर पे। सबसे पहले आगरा सेंटर पे। और मथुरा फिरोजाबाद के जो भी कैंडिडेट हैं उनका एग्जाम दोस्तों कहाँ पड़ेगा, आगरा में। और लड़के देख लेते हैं दोस्तों, देखिए सबसे ज़्यादा फिरोजाबाद से लड़के आ रहे हैं, उसके बाद मथुरा से उन्नीस हज़ार दो सौ इक्यानवे और महाराष्ट्र से पाँच सौ बावन, ऐसे करके दोस्तों संख्या है। अब अगला सेंटर हम लोग देखेंगे दोस्तों, देखिए अलीगढ़। तो अगला अलीगढ़ में कहाँ कहाँ से लड़के दोस्तों आ रहे हैं, देखिए यहाँ पे सामने लिखा हुआ है हाथरस और बुलंदशहर। बुलंदशहर और हाथरस लड़कों का सेंटर दोस्तों कहाँ गया है, तो अलीगढ़। अब अगला हम लोग देखेंगे, देखिए अंबेडकर नगर। तो आजमगढ़ के दोस्तों जितने कैंडिडेट हैं उनका सभी का एग्जाम कहाँ पड़ेगा, अंबेडकर नगर में। तो तीस हज़ार दोस्तों लगभग बच्चे हैं। देखिए जनसंख्या कितनी ज़्यादा है यहाँ की, कितने बच्चे ने फॉर्म भर रखा है, तीस हज़ार। और आजमगढ़ के सभी बच्चों का कहाँ है दोस्तों, उनके बगल वाले डिस्ट्रिक्ट में अंबेडकर नगर में। वैसे ही आगे देख लेंगे दोस्तों, देखिए रायबरेली के बच्चों का कहाँ है सर एग्ज़ाम सेंटर? तो अमेठी में। कहाँ पे दोस्तों? अमेठी में। अगला देखेंगे, देखिए यहाँ पे बिजनौर, बिजनौर वाले का जो सेंटर दोस्तों है वो अमरोहा में है, बिजनौर का सेंटर अमरोहा में। अगला देखिए इटावा का जो एग्जाम सेंटर है दोस्तों वो औरैया में है। अगला देखिए दोस्तों अंबेडकर नगर का जो दोस्तों देखिए एग्जाम सेंटर है वो अयोध्या में है। कहाँ पे दोस्तों? अयोध्या में। अगला देखिए यहाँ पे देखिए जौनपुर के लड़कों का सेंटर आजमगढ़, वैसे ही कस कसगंज कासगंज का दोस्तों बदायूं, वैसे ही देखिए यहाँ मेरठ, मेरठ का जो एग्जाम सेंटर है दोस्तों वो बागपत में है। कहाँ पे दोस्तों? बागपत में। ऐसे ही बहराइच जो श्रावस्ती के लड़के हैं उनका सेंटर कहाँ पे है? बहराइच में। वैसे ही मऊ का सेंटर जो दोस्तों गया है वो बलिया में गया है, मऊ का सेंटर बलिया में। तो एक बार देख लीजिए ये सेंटर है दोस्तों आप। अब अगला देखेंगे दोस्तों और भी डिस्ट्रिक्ट हैं जो। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम दिया है, कौन कौन से हमारे डिस्ट्रिक्ट है देख लीजिए एक बार। देखिए जो गोंडा का है दोस्तों वो बलरामपुर में एग्जाम होगा गोंडा के कैंडिडेट का, और चित्रकूट वालों का बांदा। लखनऊ के जितने दोस्तों कैंडिडेट हैं उनका एग्जाम बाराबंकी में सेंटर बनाया है, बाराबंकी में होगा। लखनऊ के जितने एग्जाम वाले सेंटर हैं उनका कहाँ पे दोस्तों होगा तो बाराबंकी में होगा। और देख लीजिए यहाँ पे, और देखिए दोस्तों जो राय रायबरेली में रायबरेली में से एग्जाम होगा वो पीलीभीत और मुरादाबाद के लड़कों का होगा। पीलीभीत में मुरादाबाद के लड़कों का एग्जाम होगा। और देखिए दोस्तों बस्ती में जो एग्जाम सेंटर बनाया है इन्होंने, बस्ती में एग्जाम सेंटर दोस्तों जो बना है वो संत कबीर नगर, सिद्धार्थ नगर और गोरखपुर। गोरखपुर के भी बच्चे जो होंगे वो कहाँ पे दोस्तों एग्जाम देंगे? वो बस्ती में, सिद्धार्थ नगर, संत कबीर नगर, और उनको सेंटर कहाँ बनाया है? बस्ती में। अगला देखिए दोस्तों उत्तराखंड के जो लड़के हैं उनका एग्जाम सेंटर बिजनौर में है, तो याद रखेंगे उत्तरा अदर स्टेट के लड़के भी आ गए तो वो बिजनौर में। और देखिए अलीगढ़ के लड़के हैं उनका एग्जाम सेंटर बुलंदशहर में। और देखिए यहाँ पे एक अच्छा वो डिस्ट्रिक्ट दोस्तों देखिए वाराणसी, वाराणसी के जितने बच्चे हैं उनका एग्जाम सेंटर कहाँ पे दोस्तों? चंदौली, चंदौली ज़िले में है। वैसे ही आगे देख लीजिए यहाँ पे बांदा और कौशाम्बी के चित्रकूट में। वैसे ही गोरखपुर, देखिए गोरखपुर ऊपर भी था, और यहाँ पे कुछ बच्चों का गोरखपुर में महा महाराजगंज के दो लड़के हैं, इनका कहाँ होगा? देवरिया में। गोरखपुर और महाराजगंज के बच्चों का एग्जाम सेंटर दोस्तों देवरिया में। वैसे ही और देख लीजिए जल्द आप मैनपुरी का एग्जाम सेंटर इटावा में, इटावा का औरैया में। आगे देखिए अब देखिए दोस्तों, देखिए हमीरपुर का जो सेंटर है दोस्तों वो कहाँ पे है? फतेहपुर में। हमीरपुर का सेंटर फतेहपुर में। आगरा का सेंटर देखिए फिरोजाबाद में गया दोस्तों, फिरोजाबाद गया है सेंटर। वैसे ही मेरठ का देखिए गौतम बुद्ध नगर में। वैसे दोस्तों सबसे ज़्यादा तो देखिए दोस्तों अलग अलग जगह से लड़के आए हैं गाजियाबाद में। गाजियाबाद में देखिए दोस्तों कहाँ कहाँ से आए हैं देख लीजिए आप। गौतम बुद्ध नगर के लड़के भी हैं, मेरठ के लड़के, दादरा के लड़के, गोवा के देखिए भी एक लड़का दोस्तों ने फॉर्म भर रखा है पेट का, गोवा का लड़का भी, उसका सेंटर गाजियाबाद में है। और कर्नाटक भी देखिए पंद्रह लड़के हैं, केरल से भी, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार, ऐसे ऐसे अरुणाचल प्रदेश, असम, जो अदर स्टेट हैं दोस्तों उनके एग्जाम मैक्सिमम कहाँ हो रहे हैं? गाजियाबाद में, क्योंकि हाई फाई सिटी है दोस्तों, तो इसलिए यहाँ पे पास में पड़ेगा दिल्ली से, इसलिए इसको गाजियाबाद सेंटर बनाया गया। अगला देखिए बलिया के दोस्तों जितने बच्चे हैं उनका एग्जाम सेंटर गाजीपुर में होगा। बलिया के जितने बच्चे हैं उनका एग्जाम सेंटर गाजीपुर में होगा। और अयोध्या के जितने बच्चे हैं उनका एग्जाम सेंटर हमारे गोंडा में होगा। आगे देखेंगे मैं और देखिए अब गोरखपुर में किसका किसका एग्जाम सेंटर है, तो आजमगढ़, देवरिया और बिहार। आजमगढ़ और देवरिया और बिहार के जितने भी कैंडिडेट हैं उनका एग्जाम सेंटर देखिए दोस्तों गोरखपुर सिटी में है। अगला देखिए महोबा का एग्जाम सेंटर जो है वो दोस्तों कहाँ है? हमीरपुर में। अगला देखिए गाजियाबाद के दोस्तों कुछ कैंडिडेट का तो एग्जाम सेंटर कहाँ पे है? हापुड़ में। कहाँ पे? गाजियाबाद के बच्चों का एग्जाम सेंटर हापुड़ में। वैसे ही सहारनपुर का एग्जाम सेंटर हरदोई में। वैसे ही आगरा का कुछ देखिए पहले भी था, कुछ हाथरस में बच्चे हैं, आगरा के कुछ बच्चे का सेंटर हाथरस में। आगे देखेंगे, देखिए आगे देखिए अगली लिस्ट है दोस्तों। देखिए झांसी के बच्चों का एग्जाम सेंटर जो दोस्तों जालौन में है, लगभग दस हज़ार बच्चे हैं। वैसे ही संत रविदास नगर के बच्चों का, जिसको हम लोग भदोही बोलते हैं, वो जौनपुर में उसका सेंटर है। और झांसी में देखिए किसका किसका, जालौन, तमिलनाडु, तेलंगाना और मध्य प्रदेश, इनके सेंटर दोस्तों कहाँ हैं? झांसी में। देखिए दोस्तों के साउथ की बहुत गाड़ी जो ट्रेनें हैं वो झांसी स्टेशन पे आती हैं, इसलिए ऐसा इन्होंने बना रखा है। तो कहाँ पे? झांसी में। और देखिए फर्रुखाबाद का सेंटर दोस्तों कन्नौज में, और कानपुर नगर का सेंटर दोस्तों कानपुर देहात में। कानपुर का सेंटर देखिए कानपुर देहात में दे दिया। और कानपुर देहात, उन्नाव और फतेहपुर का एग्जाम सेंटर दोस्तों कानपुर नगर में। वैसे ही बदायूं का एग्जाम सेंटर कासगंज में। प्रयागराज, ये देखिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ पे प्रयागराज का जो एग्जाम सेंटर है वो कौशाम्बी भेजा है, कहाँ उसके बगल में स्टेट है कौशाम्बी। तो ये ये जानेंगे हम लोग, देख लेंगे प्रयागराज के जितने बच्चे हैं उनका एग्जाम सेंटर कौशाम्बी में। वैसे ही गोरखपुर महाराज का एग्जाम सेंटर कुशीनगर, सीतापुर का एग्जाम सेंटर दोस्तों लखीमपुर, वैसे ही झांसी का ललितपुर। और देखिए दोस्तों लखनऊ में किसका किसका एग्जाम सेंटर आया है तो एक बार देख लीजिए, सीतापुर, बाराबंकी, हरदोई और प्रयागराज। हरदोई और प्रयागराज के कुछ बच्चों का एग्जाम सेंटर कहाँ दोस्तों? कौशाम्बी में था, कुछ लखनऊ में है। ये एक इम्पोर्टेंट है। और देखिए कुशीनगर के जितने बच्चे हैं उनका एग्जाम सेंटर महाराजगंज गया है, उसके बगल में है महाराजगंज, तो वहाँ सेंटर गया है। आगे देखेंगे दोस्तों अगली लिस्ट, अगली लिस्ट में देखिए दोस्तों और स्टेट हैं, हैं इटावा के देखिए मैनपुरी, आगरा, आगरा जो सेंटर गया है वो देखिए कहीं और भी गया था और मथुरा में भी गया है। और बलिया के देखिए मऊ में इसका इंटरचेंज हो गया, मऊ, मऊ का बलिया गया था तो बलिया वालों का मऊ चला गया। वैसे ही बिजनौर का, बिजनौर में देखिए बिजनौर का एग्जाम सेंटर दोस्तों बागपत और मुजफ्फरनगर का एग्जाम सेंटर मेरठ में। वैसे ही देखिए सोनभद्र और झारखंड के बच्चों का सेंटर दोस्तों मिर्जापुर में है, सोनभद्र और झारखंड के बच्चों का सेंटर मिर्जापुर में। वैसे ही अमरोहा, रामपुर और संभल का एग्जाम सेंटर मुरादाबाद और सहारनपुर का एग्जाम सेंटर मुजफ्फरनगर, बरेली के एग्जाम सेंटर पीलीभीत, प्रयागराज का दोस्तों देखिए प्रयागराज के और बच्चे जो कौशाम्बी गया था, कुछ बच्चों के लखनऊ, कुछ बच्चों का दोस्तों जो है प्रयागराज के बच्चों का वो प्रतापगढ़ में। तो ये तीन एग्जाम सेंटर बना दिया प्रयागराज के। और देखिए दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि प्रयागराज में कितने, प्रयागराज में कहाँ कहाँ के बच्चों का एग्जाम सेंटर है, क्योंकि प्रयागराज में सबसे ज़्यादा एग्जाम करा रहे हैं लगभग पचास हज़ार बच्चों का। देखिए प्रतापगढ़ के बच्चों का एग्जाम हो रहा है, उसके बाद कहाँ पे मिर्ज़ापुर के बच्चों का एग्जाम सेंटर प्रयागराज में, उड़ीसा, त्रिपुरा, बिहार, इन, इन पांच स्टेट के मतलब जो डिस्ट्रिक्ट हैं और स्टेट हैं इनके दोस्तों कहाँ हो रहा है एग्जाम सेंटर प्रयागराज में। प्रयागराज में देख लें किसका किसका है। और आगे देखिए अब यहाँ पे है सुल्तानपुर, सुल्तानपुर का जो एग्जाम सेंटर दोस्तों रायबरेली है। और मुरादाबाद का एग्जाम सेंटर दोस्तों कहाँ पे है तो वह है रामपुर में। अगली लिस्ट दोस्तों देख लीजिए यहाँ पे लास्ट लिस्ट है ये, देख लीजिए यहाँ पे। देखिए दोस्तों देखो शामली का जो एग्जाम सेंटर गया वो सहारनपुर में, बस्ती का एग्जाम बस्ती और महाराजगंज दोस्तों कहाँ पे, बस्ती और महाराजगंज के बच्चों का जो एग्जाम सेंटर है वो देखिए संत कबीर नगर में। और देखिए दोस्तों वाराणसी के जो बच्चे हैं उनका एग्जाम सेंटर गया है संत रविदास नगर मतलब भदोही में। अगला देखिए यहाँ पे बरेली के बच्चों का गया है सहा-, सहारनपुर और बुलंदशहर के बच्चों का दोस्तों गया है देखिए यहाँ पे वो गया है शामली, कहाँ पे दोस्तों शामली में। अगला देखिए 28 नंबर हापुड़ और पंजाब के बच्चों का दोस्तों कहाँ एग्जाम सेंटर है शामली में। हापुड़ और पंजाब के बच्चों का एग्जाम सेंटर हाप उसमें शामली में। अगला देखिए स्टेट डिस्ट्रिक्ट देखिए बलरामपुर और बहराइच के बच्चों का जो सेंटर है उसके बगल में जिला है कहाँ, श्रावस्ती, श्रावस्ती में दोस्तों गया है कहाँ पे, श्रावस्ती में। वैसे ही देखिए बस्ती, बस्ती के जो गया सेंटर वो सिद्धार्थनगर। वैसे ही देखो दोस्तों यहाँ पे देखिए अब लखनऊ और लखीमपुर। कुछ दोस्तों लखनऊ के बच्चों का भी बाराबंकी गया, कुछ बच्चों का देखिए लखनऊ और लखीमपुर का कहाँ गया है, सीतापुर। अगला देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए चंदौली, छत्तीसगढ़, मणिपुर और मेघालय, इनके बच्चों का दोस्तों कहाँ एग्जाम सेंटर है, तो ये है सोनभद्र में। सोनभद्र में चंदौली, छत्तीसगढ़, मणिपुर और मेघालय के भी बच्चे हैं एक दो दो, इनका सेंटर गया है सोनभद्र में। कहाँ पे दोस्तों? सोनभद्र में। अगला देखिए यहाँ पे अमेठी एग्जाम सेंटर गया सुल्तानपुर, अमेठी एग्जाम सेंटर दोस्तों सुल्तानपुर। वैसे ही कानपुर का दोस्तों उन्नाव। और लास्ट में देख लीजिए वाराणसी में किसका किसका सेंटर है दोस्तों, सबसे ज़्यादा सेंटर वाराणसी में बनाया गया है इस बार। देखिए कहाँ के, प्रयागराज के बीस हज़ार बच्चे हैं, प्रयाग के प्रयागराज के बीस हज़ार बच्चे और गाजीपुर के तिरपन हज़ार बच्चे, तिरपन हज़ार आठ सौ उनहत्तर बच्चे दोस्तों इनका वाराणसी में, और वेस्ट बंगाल के सात सौ इक्यावन बच्चे और बिहार के तीन हज़ार बच्चे। तो टोटल बच्चों का दोस्तों वाराणसी वाराणसी सेंटर बनाया है। तो ये रहा दोस्तों PETexam का एग्जाम सेंटर और सिटी। एक बार दोस्तों फिर बता दूं मैं आपको, एग्जाम से Related जो भी जानकारी चाहिए आप मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए, आपको सबसे पहले न्यूज़ मिलती रहेगी। और तैयारी के लिए आप मैं ग्रुप व्हाट्सअप ग्रुप बना है, वहाँ पे आपको कंटेंट मिलता रहता है, तो आप मेरे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, thank you, bye bye.